हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। हम लोग आज के क्लास में शुरू करेंगे एक नया टॉपिक जो कि आपका होगा पाइप एंड Cistern, यानी कि नल और टंकी। एक मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जहां भी मैथमेटिक्स से क्वेश्चन पूछा जाता है उन सभी जगहों पे आपको जो है नल और टंकी का क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। बिल्कुल बेसिक लेवल से शुरुआत करेंगे और एडवांस लेवल तक के क्वेश्चंस को देखेंगे, टाइप वाइज हम लोग करेंगे और हर टाइप का जो क्वेश्चन आपका एग्जाम में देखने को मिल सकता है सब आपको यहाँ पे इस क्लास के दौरान कराया जाएगा। तो बने रहिएगा क्लास के अंत तक। देखिएगा पहला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे। यहाँ पे बोला यह गया है कि तीन पाइप ए, बी और सी एक टंकी को क्रमशः पाँच घंटा, आठ घंटा और बारह घंटे में भर सकता है। यदि सभी पाइप को एक साथ खोला जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। देखिए टाइम एंड वर्क में जो कॉन्सेप्ट आप यूज किए हैं उन्हीं सब कॉन्सेप्ट का यूज करके जो है हम लोग नल और टंकी के क्वेश्चन को भी सोल्व करते हैं। वहां पे टाइम एंड वर्क में काम करने वाला व्यक्ति होता था, मशीन होता था। यहाँ पे क्या होगा कि काम करने वाला जो होगा वह आपका पाइप होगा या फिर कोई नल हो सकता है, ठीक है। और काम क्या होगा, यहाँ पे काम होगा टंकी को पूरा पूरा भरना। क्वेश्चन देख लीजिए हम लोग को सोल्व कैसे करना है। तीन पाइप है जो कि आपका एक टंकी को भरने का काम कर रहा है, नाम है इसका ए, बी और सी। आराम से समझिएगा, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। पहला जो है वो आपका पाइप ए है। पाइप ए पूरी टंकी को अकेले भर सकता है पांच घंटे में, तो यहाँ पे हम पांच एच एच फॉर आवर, क्योंकि डाटा आपका मिनट के रूप में भी दिया जा सकता है। आगे देख लीजिए, पाइप बी जो है अकेले पूरी टंकी को भर सकता है आठ घंटे में, और पाइप सी जो है वह पूरी टंकी को बारह घंटे में भरने का क्षमता रखता है। अगर अकेले अकेले तीनों को खोला जाएगा तो एक को लगेगा पांच घंटा, दूसरा को आठ घंटा और तीसरा को समय कितना लगेगा, तीसरा को समय लगेगा बारह घंटा। हम क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम टंकी का क्षमता निकालेंगे। टंकी का क्षमता कैसे निकालेंगे, इन सब का एलसीएम लीजिए, यही टंकी का क्षमता होगा। तो पाँच, आठ और बारह का एलसीएम कितना हो जाएगा, एलसीएम एक सौ बीस, यानी टंकी जो है वह आपका एक सौ बीस लीटर है। इससे पहले टाइम एंड वर्क के अंदर क्या करते थे आप, यह आपका टोटल वर्क हो जाता था। ठीक उसी प्रकार से इस बार क्या होगा, यह आपका टंकी का क्षमता हो गया। जिस टंकी को यहाँ पे भरने का बात किया जा रहा है उस टंकी का क्षमता कितना है, एक सौ बीस लीटर। अब आगे देखिए, एक सौ बीस में पांच से भाग करिए, इससे क्या पता चलेगा कि पाइप ए को इस टंकी को भरने में कितना समय, एक सौ बीस बट्टा पांच। जब यह पांच घंटा में पूरी टंकी को भर, भर सकता है और टंकी का क्षमता है एक सौ बीस लीटर, तो एक घंटा में कितना भरेगा, चौबीस लीटर। अगर आवर के रूप में है तो एक घंटे का काम, और अगर मिनट के रूप में है तो एक मिनट में कितना भरेगा, यहां से निकलता है। एक सौ बीस में आठ से भाग करिए, एक घंटे में यह पंद्रह लीटर भर सकता है। एक सौ बीस में बारह से भाग करिए, एक घंटे में यह दस लीटर भर सकता है। तो अगर टंकी का क्षमता एक सौ बीस लीटर है तो पाइप ए एक घंटे में चौबीस लीटर, बी पंद्रह लीटर और सी कितना भर सकता है, सी भर सकता है दस लीटर।
सवाल क्या पूछा है? सवाल यह पूछा है कि यदि सभी पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? टंकी कितने लीटर का है? टंकी है 120 लीटर का। और जब हम सभी को एक साथ खोल देंगे तो सब मिलके देखिए एक घंटा में कितना भर सकता है? 24 प्लस पंद्रह उनचालीस और दस उनचास। सब मिलकर के एक घंटे में भरेगा उनचास लीटर तो 120 लीटर भरने में 120 बट्टा उनचास घंटे का समय। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? 120 बट्टा उनचास। 120 बट्टा उनचास को सोल्व करिए। उनचास का टेबल कितना बार पढ़ सकते हैं इसको काटने के लिए? दो बार तो उनचास, दूना अंठानवे हो जाएगा, बचेगा कितना? बाईस। अंठानवे में बाईस जोड़ेंगे तभी तो 120 होगा, और यहाँ पे क्या है? उनचास। तो दो सही बाईस बट्टा उनचास घंटे का समय जो है वो आपका यहाँ पे लगेगा पूरी टंकी को भरने में। हमेशा ऊपर में क्या रखना है? जितना टंकी आपको भरना है, जितना लीटर भरना है ऊपर में रहेगा, यानी टंकी का क्षमता ऊपर। और जिससे भी टंकी भरवानी हो उसके एक घंटा में भरे गए मात्रा से भाग करेंगे तो इससे यह निकलेगा यह टंकी को कितने समय में भर सकता है। मान लीजिए कि पूरी टंकी को हमें बी और सी से भरवानी है तो हम क्या करेंगे, बी एक घंटे में पंद्रह लीटर और सी एक घंटे में दस लीटर, तो दोनों मिलकर एक घंटे में पच्चीस लीटर भरता है, इसलिए एक सौ एक सौ बीस लीटर यानी पूरी टंकी को भरने में एक सौ बीस बट्टा पच्चीस घंटे का समय इसको लग जाएगा। सवाल अगर यह पूछ लेता कि ए और सी को टंकी को भरने में कितना समय, तो ए और सी मिलकर एक घंटे में चौंतीस लीटर भरता है, तो एक सौ बीस लीटर भरने में एक सौ बीस बट्टा चौंतीस घंटे का समय आपका लग जाएगा। तो यह पहला क्वेश्चन था, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा? दो सही बाईस बट्टा उनचास, यानी विकल्प दो आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन यह भी है। यहाँ क्या बोला है कि तीन पाइप ए, बी और सी क्रमशः पंद्रह, बारह और अट्ठारह घंटे में एक टैंक को भर सकता है। फिर से आपका तीन पाइप है और तीनों का नाम दे रखा है ए, बी और सी। पाइप ए, बी और सी एक टैंक को क्रमशः पंद्रह, बारह और इसको समय लगता है पंद्रह घंटा, इसको समय लगता है बारह घंटा और पाइप सी को समय कितना लगता है? अट्ठारह घंटा। ठीक है, चलिए हम क्या करेंगे, हम टंकी का यहाँ पे क्षमता निकालेंगे। फटाफट से निकाल लीजिए सबका एलसीएम, तो पंद्रह बारह अठारह का एलसीएम कितना हो जाएगा? पंद्रह बारह अठारह का एलसीएम आपका यहाँ पे एक सौ अस्सी हो जाएगा क्या? हाँ सर, एक सौ अस्सी हो जाएगा। एक सौ अस्सी में पंद्रह से भाग करिए, पंद्रह गुने बारह आपका एक सौ अस्सी होता है। एक सौ अस्सी में बारह से भाग करिए, पंद्रह बारह एक सौ अस्सी होता है। और एक सौ अस्सी में अठारह से भाग करिएगा कितना हो जाएगा? दस हो जाएगा। यानी पाइप ए एक घंटा में बारह लीटर, पाइप बी एक घंटा में पंद्रह लीटर और पाइप सी एक घंटा में दस लीटर। इस पे बहुत सारा प्रैक्टिस आप ऑलरेडी टाइम एंड वर्क के अंदर कर चुके हैं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, रिपीट कर रहे हैं, इसको ध्यान से समझिएगा। हमें क्या करना है कि यह भर सकता है पंद्रह घंटे में, या बारह घंटे में, या अठारह घंटे में, तो टंकी का क्षमता कैसे पता चलेगा? सबका आप एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम कितना हो गया? एक सौ अस्सी। अब इसमें इससे भाग करिएगा तो यह एक घंटे में कितना भरेगा निकल जाएगा। इसमें इससे भाग करिएगा, बी एक घंटे में कितना भरेगा निकल जाएगा। सवाल क्या पूछा है? बोला है कि यदि पाइप ए और सी खाली टैंक में एक साथ खोला जाए तो टैंक को भरने में कितना समय। देखिए टैंक में किसको खोला गया है? ए और सी को।
यानी पूरा टैंक हमें भरवाना है किससे? ए और सी से। कितना समय लगेगा बताइए। तो ए और सी अगर चले तो ए एक घंटे में 12 लीटर और सी एक घंटे में 10 लीटर, तो ए और सी मिलकर एक घंटे में 22 लीटर भर सकता है। तो पूरी टंकी से भरवानी है, यानी 180 लीटर भरने में कितना समय? यह दोनों जब मिल जाता है तो एक घंटे में भरता है 22 लीटर, तो 180 लीटर भरने में 180 बट्टा बाईस। काटिए दो से तो यह वैल्यू कट ही जाएगा, दो से काटिएगा यहाँ नब्बे होगा, दो से काटिएगा ग्यारह, नब्बे बट्टा ग्यारह के लिए क्या लिख सकते हैं? आठ सही, क्योंकि ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होता है ना, दो बट्टा आठ सही दो बट्टा ग्यारह घंटे का समय यहाँ पे आपका लग जाएगा इस टंकी को भरने में। किसको भरने में? इस टंकी को भरने में किसके द्वारा? ए और सी के द्वारा, ठीक है। अगर मान लीजिए हमसे यह पूछा गया होता, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में पूछा गया था कि तीनों मिलकर टंकी को कितने समय में भरेगा, तो तीनों मिलाकर एक घंटा में बारह, पंद्रह, सत्ताईस और दस सैंतीस लीटर भरता है। तो पूरी टंकी यानी कि 180 लीटर भरने में 180 बट्टा सैंतीस घंटा का समय इसको लग जाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल यहाँ पे देखिए, बोला है एक टंकी में तीन पाइप ए बी और सी है। ए और बी अकेले एक टंकी को चार घंटे और तीन घंटे में पूर्ण रूप से भर सकते हैं, और सी क्या करता है कि पूर्ण रूप से भरी हुई टंकी को दो घंटे में खाली। अब यहाँ थोड़ा ध्यान से समझिएगा, तीन यहाँ पे पाइप लगा हुआ है, एक टंकी में कुल मिला के तीन पाइप है ए बी और सी, तीन पाइप है, ध्यान रखिएगा, एक तो ए है, दूसरा बी है और तीसरा सी है। क्लियर? चलिए ए जो है पूरी टंकी को चार घंटे में भर सकता है, खाली टंकी है, चार घंटा चलाइए टंकी पूरा भर जाएगा। बी भर सकता है तीन घंटे में, खाली टंकी में इसको चला दिया जाएगा, तीन घंटे में पूरी टंकी को भर देगा। और सी क्या करता है, पूरे भरी भरा हुआ जो टंकी होगा उसको यह दो घंटे में खाली करता है। अब यहाँ पे एक बात थोड़ा ध्यान से समझिएगा, इन दोनों का नेचर पॉजिटिव है और इसका नेचर नेगेटिव है, मतलब यह दोनों भरने वाला है और यह खाली करने वाला। तो आप क्या करिएगा ना कि सिर्फ खाली करने वाले के ऊपर माइनस लगा दीजिएगा, ताकि आपको यह पता चलते रहे कि यह खाली करने वाला है। ऐसा आपसे गलती ना हो कि जो खाली करने वाला पाइप हो उससे भी आप पानी भरवाने लग जाए। बस यह मिस्टेक आपसे ना हो, इसके लिए क्या करना है कि सभी पाइप में से जो खाली करने वाला होगा उसके ऊपर माइनस लगा दीजिएगा, और जिसके ऊपर नहीं लगाए हैं बाय डिफॉल्ट यह सब क्या है, ए भरने वाला है, बी भरने वाला है, सी क्या है, खाली करने वाला है। ठीक है, पाइप के जगह जो है आपका नल भी हो सकता है कि नल ए बी और सी, ए और बी भरने वाला और नल सी क्या है, खाली करने वाला। जो खाली करने वाला होगा उसको माइनस लगा देना है बस। बाकी क्रिया जैसे करते थे वैसे ही करिए। टंकी का क्षमता फटाफट से निकालिए, चार तीन और दो का एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह होगा ना। बारह में चार से भाग करेंगे तीन, बारह में तीन से भाग करेंगे चार, बारह में छः से भाग करेंगे दो, बारह में दो से भाग करेंगे छः। यानी पाइप ए एक घंटे में तीन लीटर भर सकता है, पाइप बी एक घंटे में चार लीटर और पाइप सी एक घंटे में छः लीटर खाली कर सकता है। इसका नेचर खाली करने का है, यानी पूरा टैंक अगर भरा हुआ है तो यह एक घंटे में छः लीटर खाली करेगा, तभी तो दो घंटे में पूरा खाली कर देता है। आगे चलिए, सवाल क्या पूछा है, यदि तीनों पाइप को खाली टंकी में एक साथ खोला जाए तो टंकी पूर्ण रूप से भरने में कितना समय? भाई जब तीनों को हम खोलेंगे तो क्या होगा, पाइप ए चलेगा तो भर लेगा तीन लीटर होगा, जब पाइप बी चलेगा तो भरेगा चार लीटर, और पाइप सी जो है वह क्या कर लेगा, छह लीटर इसमें से खाली। तो जब हम एक घंटा तीनों को चलाएँगे तो तीन चार सात लीटर भरेगा, छह लीटर खाली, यानी कि हो क्या रहा है फाइनली एक घंटे में एक लीटर ही हम लोग भर पा रहे हैं। जब पाइप ए बी और सी तीनों चलाते हैं तो एक घंटे में एक लीटर ही भर पाते हैं, तो फिर बारह लीटर भरने में कितना समय, जब आप एक घंटे में एक लीटर ही भरते हैं तो बारह लीटर भरने में बारह बट्टा एक घंटे का समय आपका लग जाएगा, यानी आंसर आपके क्वेश्चन का क्या होगा, बारह घंटा। यही आपके सवाल का सही आंसर होगा। तीनों जब चलेगा तो यह तीन भरेगा, यह चार भरेगा, सात लीटर भरेगा, छह लीटर खाली, यह दोनों भरेगा या खाली करेगा, यह चलेगा तो तीन भरेगा, यह चलेगा तो चार लीटर भरेगा, तो सात भरता है छह खाली, जब सात भरेगा छह खाली करेगा, यानी प्रत्येक घंटे में एक लीटर खाली हो रहा है, सॉरी प्रत्येक घंटे में एक लीटर ही हम लोग इस तरीके से भर पा रहे हैं। सात लीटर भर जरूर रहा है लेकिन उसमें से हर घंटा छह लीटर खाली भी हो जा रहा है जब तीनों चल रहा है तो। तो एक घंटा में एक लीटर भरते हैं, इसलिए पूरी टंकी को भरने में यानी बारह लीटर भरने में बारह बट्टा एक घंटे का समय लगेगा। आगे चलिए, अगला सवाल है, एक टैंक में ए बी दो इनलेट है, इनलेट कहने का मतलब होता है भरने वाला पाइप, ठीक है, और आउटलेट मतलब होता है खाली करने वाला पाइप। तो ए और बी दो इनलेट है, अब ए और बी दो इनलेट पाइप है, इसका मतलब दोनों भरने वाला है। ए कितने समय में टंकी को भर सकता है, पंद्रह घंटे में, और बी भर सकता है पूरी टंकी को बीस घंटे में। खाली टंकी है, बीस घंटे में यह पूरा भर देगा। और सी एक आउटलेट है, सी क्या है, एक आउटलेट है, मतलब यह टंकी को खाली करने वाला है, तो माइनस से डिनोट करेंगे। जो 12 घंटे में क्या कर सकता है, जो 12 घंटे में देखिए पूरी टंकी को खाली कर सकता है। सेम क्वेश्चन है, फटाफट से इसको सोल्व करिए। पंद्रह बीस और बारह का एलसीएम हो जाएगा साठ, साठ में पंद्रह से भाग करेंगे चार होगा, साठ में बीस से भाग करेंगे तीन, और साठ में बारह से भाग करेंगे कितना होगा, पाँच। यह एक घंटे में चार लीटर भरेगा, यह तीन लीटर भरेगा और यह पाँच लीटर खाली कर देगा। सवाल फिर से वही है कि ए बी सी तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक को भरने में क्या समय लगेगा। भाई टैंक का क्षमता कितना है, साठ लीटर, और जब तीनों को खोला जाएगा तो यह कितना भरेगा, चार लीटर, यह कितना भरेगा, तीन लीटर, तो सात भरेगा और इसमें से पाँच खाली, तो सात भरेगा पाँच खाली, यानी प्रत्येक घंटे में दो लीटर ही भरेगा इस तरीके से। जब तीनों को चलाएंगे तो यह चार भरेगा, पाइप बी तीन लीटर भरेगा और सी जो है इसमें से पाँच लीटर खाली कर देगा, तो प्रत्येक घंटे में सात लीटर भरा जाएगा और पाँच लीटर खाली होगा, यानी दो लीटर ही भर पाता है। तो प्रत्येक घंटे में दो लीटर भर पाता है, तो साठ लीटर भरने में साठ बट्टा दो, यानी कि तीस घंटे का समय जो है वह वो आपका इस तरीके से लग जाएगा टंकी को पूरा पूरा भरने में, यानी आंसर आपके क्वेश्चन का यहाँ पे क्या बनेगा, विकल्प ए हो जाएगा।
तो चार क्वेश्चन जो अभी आप देखे हैं, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन देखे हैं, लेकिन ऐसा क्वेश्चंस भी आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है और उम्मीद है कि यह सब कॉन्सेप्ट जो अभी तक आपको बताया गया है अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन कभी-कभी क्या होगा कि डाटा आपका पॉइंट के फॉर्म में भी मिल सकता है। तो पॉइंट के फॉर्म में अगर कभी मिल जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको आपको भिन्न में जो है बदल लेना है। जैसे देखिए दस दशमलव आठ है, तीन पाइप में से पहला दो क्रमशः दस दशमलव आठ घंटे और इक्कीस दशमलव छः घंटे। तो आप बताइए कि दस दशमलव आठ के लिए क्या लिख सकते हैं आप? सर पॉइंट अगर हटा दे तो बट्टा में तो दस होगा, और जब दो से काटेंगे तो यहाँ पाँच हो जाएगा, और दो से काटेंगे कितना होगा, चौवन हो जाएगा। तो मन ही मन इतना काम कर लीजिएगा, ठीक है। तीन पाइप है, पहला पाइप जो है, पहला पाइप क्या कर सकता है, पूरी टंकी को भर सकता है चौवन बट्टा पाँच घंटे में। आप बोलोगे चौवन बट्टा पाँच कहाँ से आ गया सर, दस दशमलव आठ का मान। दूसरा देख लीजिए क्या कर सकता है, दूसरा जो है वो आपका दस दशमलव आठ घंटे में, इसको जब आप काटिएगा तो यह आपका कितना हो जाएगा, इक्कीस दशमलव छः है ना, यह आपका एक सौ आठ बट्टा पाँच घंटा हो जाएगा। तो दूसरा एक सौ आठ बट्टा पाँच घंटे में भर सकता है। इक्कीस दशमलव कितना है, छः है। अगर आप पॉइंट हटाते हैं तो क्या होगा, दस बट्टा में आएगा। दो से काटिएगा यहाँ पाँच हो जाएगा, दो से काटिएगा यहाँ एक सौ आठ हो जाएगा, तो एक सौ आठ बट्टा पाँच हो गया ना। और तीसरा जो पाइप है वह क्या कर सकता है, जो तीसरा पाइप है भरी टंकी को 18 घंटे में यह आपका खाली कर सकता है। भैया खाली करने वाला इसको माइनस से जरूर डिनोट करना। तीसरा क्या है, खाली करने वाला इसको माइनस से डिनोट कर लिए। बाकी सवाल वही है कि यदि टंकी खाली है और तीनों को एक साथ खोला जाए तो टंकी को भरने में क्या समय लगेगा। पिछले क्वेश्चन के तुलना में इसमें क्या अंतर है, इसमें क्या अलग चीज़ हम आपको सिखाना चाह रहे थे, तो इसमें बस यही बताना चाह रहे थे कि अगर कभी डाटा पॉइंट में दे दे तो आपको क्या करना है। तो पॉइंट में अगर डाटा दे दे तो उसको भिन्न में बदल लीजिए, और भिन्न में बदलने के बाद बाकी प्रक्रिया वैसा ही रहेगा। आपको क्या करना है, इन सब का एलसीएम, तो जब एलसीएम लीजिएगा तो ऊपर वाले का, तो चौवन, एक सौ आठ और अट्ठारह का एलसीएम क्या हो जाएगा, एक सौ आठ हो जाएगा। देखो बहुत ईजिली एलसीएम हम निकाल लिए, चौवन, एक सौ आठ, अट्ठारह है ना। जब भी एलसीएम निकालना होगा तो जो सबसे बड़ा वैल्यू दिखे उसको पकड़िए और उसके बारे में सोचिए कि इसको बाकी सब काट रहा है तो 108 को चौवन भी काटेगा, चौवन दूना 108 होता है, और 108 को 18 भी काटेगा, अठारह छक्के एक सौ आठ होता है, मतलब एलसीएम 108 हो गया। अब 108 में भाग करिए चौवन बट्टा पाँच से, तो चौवन बट्टा पाँच से भाग करिएगा तो 10 आ जाएगा। आप बोलोगे यह कैसे हो गया सर? देखो 108 में हमें भाग करना है चौवन बट्टा पाँच से, किससे भाग करना है, क्या हो गया, चलिए 108 में हमें भाग करना है किससे, 108 में हमें भाग करना है चौवन बट्टा पाँच से, इसी से ना, चौवन बट्टा पाँच से। आप बताइए कि इससे इसको काटेंगे कितना बार में कटेगा, दो बार में, और बट्टा के नीचे बट्टा में पाँच है, यह कहाँ जाएगा ऊपर, तो पाँच दूना दस हो गया, ठीक है।
चलिए 108 में 108 बट्टा पाँच से भाग करिएगा तो 108 को 108 काटेगा, बट्टा वाला पाँच ऊपर चला जाएगा तो यही तो पाँच यहाँ आएगा। और 108 में 18 से भाग करिएगा क्या होगा, 6 लीटर होगा। यानी यह एक घंटे में 10 लीटर भर सकता है, दूसरा पाइप एक घंटे में 5 लीटर भरेगा और तीसरा जो है वो आपका प्रति घंटा 6 लीटर क्या कर सकता है, खाली कर सकता है। अब आप बताइए कि जब तीनों को खोला जाएगा तो क्या करेगा, एक घंटे में पहला 10 भरेगा, दूसरा 5 लीटर भरेगा और तीसरा जो है, तीसरा आपका 6 लीटर खाली। दस पाँच पंद्रह माइनस छः कितना होगा, नौ। तो प्रति घंटा अगर 9 लीटर इस तरीके से टंकी भरता है तो आप बताइए कि पूरी टंकी यानी 108 लीटर भरने में कितना समय लगेगा, एक सौ आठ बट्टा नौ, एक सौ आठ बट्टा नौ यानी कि 12 घंटे का समय इस तरीके से पूरी टंकी को भरने में आपका लग जाएगा। विकल्प बी आपके क्वेश्चन का यहाँ जो है उसका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ आठ बट्टा नौ यानी कि बारह घंटा हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, बोला है दो पाइप पी और क्यू एक टैंक को क्रमशः 15 और 20 मिनट में भरते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन का थोड़ा सा टाइप चेंज हो रहा है। ठीक है, सवाल यह है कि दो पाइप पी और क्यू एक टैंक को 15 और 20 मिनट में भर सकता है। पी भर सकता है 15 मिनट में और क्यू भर सकता है पूरे टैंक को, क्यू कितने समय में भर सकता है, 20 मिनट में। आप बताइए यहाँ से टंकी का क्षमता निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। पंद्रह बीस का एलसीएम साठ हो जाएगा, साठ बट्टा पंद्रह एक, एक मिनट में चार लीटर, साठ बट्टा बीस एक मिनट में तीन लीटर। भाई पंद्रह मिनट में साठ लीटर तो एक मिनट में साठ बट्टा पंद्रह। आगे देखिए पी और क्यू एक टैंक को क्रमशः पंद्रह और बीस मिनट में भरते हैं। आगे चलिए, आगे सवाल क्या बोला है, वे दोनों साथ खोले जाते हैं लेकिन चार मिनट के बाद पी को बंद कर दिया जाता है। देखिए पी को बंद कर दिया गया है कितना मिनट के बाद, चार मिनट के बाद। चार मिनट के बाद पी को बंद कर दिया गया तो शुरू से कितना, शुरू से कितने समय में टैंक भरेगा। आप एक चीज यहाँ पे देख रहे होंगे कि दोनों को एक साथ खोला गया, किन दोनों को, पी और क्यू दोनों को एक साथ खोला गया, लेकिन इसको बंद कर दिया गया है चार मिनट के बाद। इसका मतलब है कि पूरे टैंक को भरने में पी केवल चार मिनट तक चला है। तो पी चार मिनट में कितना लीटर भर सकता है, तो एक मिनट में चार लीटर, तो चार मिनट में चार चौके सोलह, एक मिनट में यह चार लीटर तो चार मिनट में चार चौके सोलह, तो साठ में से सोलह लीटर पी भर दिया, बचा कितना, बच गया चौवालीस लीटर। चौवालीस, चौवालीस लीटर कौन भरता होगा, क्यू। तो हमें यही बताना है कि पूरे टैंक को भरने में कितना समय, तो चौवालीस लीटर भरने में जितना समय लगेगा उतना ही समय तक, उतना ही समय लगेगा टंकी को पूरा भरने में। तो क्यू एक मिनट में भर सकता है तीन लीटर, तो चौवालीस लीटर भरने में चौवालीस बट्टा तीन क्या हो जाएगा आपका, चौदह सही दो बट्टा तीन मिनट। चौदह सही दो बट्टा तीन मिनट है, ध्यान रखिएगा यह क्या निकला है, मिनट, चूंकि मिनट के रूप में डाटा है। तो हमारा आंसर तो यहाँ से आ जाएगा। देखिए चौदह वाला दो दो ऑप्शन है, तो ये जो है आपका पूर्णांक उसको तो मिनट के फॉर्म में ले लीजिए, ठीक है, और जो बच गया भिन्न उसको वो क्या करेंगे हम लोग, इसको कन्वर्ट कर लेंगे सेकेंड के रूप में। तो दो बट्टा तीन में जब आप साठ से गुना करिएगा, साठ से गुना करने पर मिनट सेकेंड में कन्वर्ट हो जाता है, तो गुना कर लीजिए, तीन से काटिएगा बीस दिया साठ, क्या बचा बीस गुना दो यानी चालीस, तो चौदह मिनट हो गया, और इसके अलावा क्या हो जाएगा आपका चालीस सेकेंड। तो चौदह मिनट चालीस सेकेंड के बाद टंकी आपका पूरा पूरा इस तरीके से भर जाएगा। हम दो तरीके से इस क्वेश्चन को बना सकते थे। हम ऐसे कर सकते थे कि पहले चार मिनट में, पहले चार मिनट में टंकी कितना भरा है, और उसके बाद फिर हम क्या निकालते, शेष भाग को भरने में कितना समय, फिर दोनों को हमें जोड़ना पड़ता है। जैसे हम ऐसे कर सकते थे कि चार और तीन सात दोनों मिलकर एक मिनट में सात लीटर, तो चार मिनट में सात, एक मिनट में सात, तो चार मिनट में अट्ठाईस, तो साठ माइनस अट्ठाईस, पहले चार मिनट में यही साठ माइनस अट्ठाईस कितना हो जाता है बत्तीस। तो बत्तीस लीटर अब भी बचा हुआ है, और यह बत्तीस लीटर कौन भरेगा, यह बत्तीस लीटर भरेगा क्यू, तो क्यू एक मिनट में तीन, तो बत्तीस बट्टा तीन यानी दस सही दो बट्टा तीन, तो दस सही दो बट्टा तीन शेष भाग भरने में और पहले चार मिनट और चला था यानी चौदह सही दो बट्टा तीन। तो इससे बेहतर है कि हम डायरेक्ट यहाँ पे क्या किए, डायरेक्ट हम यहाँ पे यह देखें कि हमें यह बताना है कि पूरी टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, यह पूछा जा रहा है, यानी कुल मिला के शुरू से लेकर के अंत तक में कितना समय लगा है यह पूछा है। तो हम यह चीज सोचे कि पूरे टंकी को भरने में पी कितना समय चला है, तो पी सिर्फ चार मिनट चला है, तो पी चार मिनट में कितना भर देगा, चार चौके सोलह, तो साठ में से सोलह हटा दिए। अब यह चौवालीस लीटर शेष जो बचा है चौवालीस लीटर, चौवालीस लीटर कौन भरा होगा, क्यू, और क्यू शुरू से लेकर के अंत तक है, यानी चौवालीस लीटर जितने समय में क्यू भरेगा उतना ही समय पूरा पूरा लगा होगा टंकी को भरने में। तो हमारा आंसर चौदह मिनट क्या हो जाएगा, चालीस सेकेंड। आगे चलिए अगला सवाल देखिए, बोला है दो पाइप पी और क्यू एक टैंक को बत्तीस और अड़तालीस मिनट में पी भर सकता है कितने समय में, पी भर सकता है बत्तीस मिनट में, ठीक है, और क्यू को क्या समय लगता है, क्यू को समय लगता है अड़तालीस मिनट। क्लियर। चलिए आप यहाँ से फटाफट से टंकी का क्षमता निकाल लीजिए, कितना हो जाएगा छियानवे, छियानवे में बत्तीस से भाग करिए एक मिनट में तीन लीटर, छियानवे में अड़तालीस से भाग करिए एक मिनट में दो लीटर। आगे देखिए क्या बोला है, दोनों पाइप को एक साथ खोला गया, कुछ समय के बाद क्यू को बंद किया गया। बंद किसको किया गया है, दोनों को एक साथ खोला गया, क्यू को बंद किया गया। ध्यान रखिएगा कुछ समय के बाद क्यू को बंद कर दिया गया। आप हमें एक बात बताओ, क्या पी को भी बंद किया गया है? नहीं सर, पी तो लगातार चला है। बंद किसको किया गया है? बंद किया गया है क्यू को कुछ समय के बाद, नहीं पता है कितने समय के बाद बंद किया गया। अब क्या होता है कि टैंक 24 मिनट में भर जाता है। अब टैंक कितने मिनट में भरा? 24 मिनट में। बंद किया गया है क्यू को, यह बात ध्यान रहे, यानी पी पूरा 24 मिनट चला होगा, पी पूरा का पूरा 24 मिनट चला होगा। तो आप बताइए कि P एक मिनट में भर सकता है कितना लीटर? तीन लीटर। तो P अगर एक मिनट में तीन लीटर भर सकता है और यह चला है पूरा चौबीस मिनट तो चौबीस तिया बहत्तर भर लेगा। तो छियानवे में से बहत्तर हटाइए, कितना बच गया आपका? छियानवे में से बहत्तर हटा लीजिएगा तो आपका यहाँ पे बच जाएगा चौबीस। तो चौबीस लीटर अभी भी आपका क्या है? बचा हुआ है। ठीक है? चौबीस लीटर हमें क्या करना है? अभी भी भरना है। आगे चलिए। अब आगे एक बात बताइए, बोला है कि पाइप पाइप क्यू को कब बंद किया गया था? कि पूरे छियानवे में से बहत्तर लीटर कौन भरा होगा? छियानवे में से बहत्तर लीटर तो पी भर दिया होगा, क्योंकि पी को बंद नहीं किया गया है। देखिए, दोनों को एक साथ खोला गया, कुछ समय बाद क्यू को बंद कर दिया। तो बंद तो क्यू को किया है ना, यानी पी शुरू से लेकर के अंत तक चल रहा है। तो पी एक मिनट में तीन लीटर, चौबीस मिनट में बहत्तर, छियानवे में से बहत्तर हटा लिए, छियानवे में से बहत्तर हटा लेंगे, कितना बचेगा? चौबीस लीटर। अभी चौबीस लीटर जितने समय तक भरा जाएगा उतना ही समय तक क्यू चला होगा। तो क्यू एक मिनट में भर सकता है दो लीटर, तो चौबीस लीटर भरने में चौबीस बट्टा दो यानी बारह मिनट। तो बारह मिनट जो है वह कौन चला होगा? बारह मिनट आपका पी चला होगा और बारह मिनट के बाद ही इसको बंद कर दिया गया होगा। तो विकल्प ए हमारा यहाँ पे सही आंसर। चौबीस मिनट में पूरा टंकी भरा है तो चौबीस मिनट तक कौन चला है? चौबीस मिनट तक चला है पी, यानी छियानवे में से चौबीस मिनट अगर चल रहा है पी तो एक मिनट में तीन, तो चौबीस मिनट में बहत्तर, तो छियानवे में से बहत्तर लीटर तो यही भर दिया। या जो शेष चौबीस लीटर है वही तो क्यों भरा होगा ना, तो जितने समय में चौबीस लीटर यह भर देगा उतना ही समय चला होगा, उसके बाद क्यू को बंद कर दिया गया होगा। तो चौबीस लीटर भरवानी है क्यू से, क्यू एक मिनट में दो लीटर तो चौबीस लीटर में चौबीस बट्टा दो यानी बारह, तो बारह मिनट तक आपका क्यू चला है, उसके बाद क्यू को बंद कर दिया गया है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। आगे देखिए, दो पाइप ए और बी एक टैंक को 12 और 16 मिनट में, देखिए ए भर सकता है 12 मिनट में और बी भर सकता है 16 मिनट में, ठीक है। अब फटाफट से यहाँ पे जो है टंकी का क्षमता निकाल लीजिए, 48 हो जाएगा, अड़तालीस बट्टा बारह चार, अड़तालीस बट्टा सोलह तीन हो जाएगा। बोला है दोनों पाइप को एक साथ खोला गया, परंतु भरने के चार मिनट पहले, भाई चार मिनट पहले, याद करिए टाइम एंड वर्क के कॉन्सेप्ट को, जब भी पहले बंद किया जाता है, ठीक है, जब भी पहले बंद किया जाता है, कितना मिनट पहले बंद किया गया है? चार मिनट पहले। और बंद किसको किया गया है? ए को। तो जिसको बंद किया जाता है पहले, उसको बंद नहीं होने देना है। हमें क्या करना है, इसके बदले में एक्स्ट्रा जो है पानी ले लेना है। तो ए को चार मिनट पहले बंद कर दिया गया, अगर नहीं बंद किया जाता तो क्या करता, ये चार मिनट में प्रति मिनट चार लीटर भर सकता है, तो चार मिनट में चार लीटर और भर देता, यानी चार चौके सोलह, तो अड़तालीस और सोलह कितना, चौंसठ लीटर हो जाता टंकी का क्षमता, ठीक है। टंकी का क्षमता क्या हो गया, चौंसठ लीटर। ए पहले, ए को पहले बंद कर दिया गया, तो जिसको पहले बंद किया जाएगा उसको बंद हमें नहीं होने देना है।
ठीक है? ए को चार मिनट पहले बंद किया गया, हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि चार मिनट पहले ए को बंद नहीं किया गया। तो चार मिनट पहले नहीं बंद करेंगे ए को, इसका मतलब चार मिनट और ए चल लेगा। तो ये चार मिनट और चल लेगा तो चार, एक मिनट में चार लीटर भर सकता है तो चार मिनट में चार चौके सोलह, यानी सोलह लीटर एक्स्ट्रा पानी मतलब टंकी का क्षमता कितना हो गया? चौंसठ लीटर। अब ए यहाँ पे बंद नहीं है। अब चौंसठ लीटर भरने में जितना समय लगेगा, उतना ही समय लगेगा पूरे टंकी को भरने में। तो चौंसठ लीटर भरने में दोनों मिलकर एक मिनट में सात लीटर तो चौंसठ लीटर भरने में चौंसठ बट्टा सात, चौंसठ बट्टा सात यानी नौ सही, नौ सत्ते तिरसठ, नौ सही एक बट्टा सात मिनट का समय लग जाएगा। नौ सही एक बट्टा सात यानी लगभग नौ मिनट आठ सेकेंड। आपको क्या करना है? एक बट्टा सात को साठ साठ से गुना करना है। साठ से जब गुना करिएगा तो आठ के करीब वैल्यू आएगा, यानी आठ आपको ले लेना है। हमारा आंसर यहीं से आ गया, नौ सही एक बट्टा सात यानी नौ मिनट नौ मिनट ही पूरा पूरा होगा ना, बाकी तो आपका क्या होगा, यह वैल्यू आपका सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो नौ मिनट आठ सेकंड का समय, देखिए हम ऐसे निकालेंगे, नौ मिनट पूरा रहने देते हैं और एक बट्टा सात में हम क्या करेंगे, साठ से भाग कर लेंगे तो यह सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए सात अठे छप्पन आठ दशमलव कुछ आ रहा है, आठ पॉइंट कुछ आ रहा है ना, तो हम इसको क्या मान लिए, आठ, क्योंकि आंसर तो पूर्णांक के रूप में है, तो नौ मिनट आठ सेकंड आपका आंसर होगा। हालांकि इसको करने की आवश्यकता नहीं है। आगे चलिए, अगला देखिए क्या है। यहाँ बोला गया है कि तीन पाइप एबीसी एक टैंक को चार घंटे में भर सकता है। एबीसी एक टैंक को चार घंटे में, ठीक है, एबीसी सब मिल करके तो हम ऐसे लिख लेते हैं एबीसी, जब तीनों मिल जाता है तो एक टैंक को भर लेता है चार घंटे में। आगे देखिए क्या बोला है, और ए और बी मिलकर नौ घंटे, और ए और बी जब मिल जाता है तो टैंक को भर लेता है कितने समय में, नौ घंटे में। क्लियर। आगे चलिए, तीनों पाइप एबीसी को एक साथ शुरू किया गया। अब हम यहाँ से टंकी का क्षमता निकाल लेते हैं। नौ और चार का एलसीएम कितना हो जाएगा, नौ और चार का एलसीएम छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस में चार से भाग करेंगे नौ, छत्तीस में नौ से भाग करेंगे चार, यानी ए बी सी मिलकर एक घंटा में नौ लीटर और ए और बी मिलकर एक घंटा में चार लीटर। अब बताइए कि सी एक घंटा में कितना लीटर, जब ए बी सी मिलकर नौ लीटर भर सकता है एक घंटे में और ए और बी चार भर सकता है तो शेष तो सी ही भरता होगा ना, यानी सी एक घंटे में पाँच लीटर भर सकता है। ए बी सी नौ, ए और बी चार, सी कितना, पाँच ही ना। सवाल देखिए क्या बोला है, तीनों पाइप ए बी सी को एक साथ शुरू किया गया, तीन घंटे के बाद ए और बी को बंद कर दिया गया, तीन घंटे के बाद ए और बी को बंद कर दिया गया। देखिए तीनों को एक साथ शुरू किया गया, तो तीनों को जब एक साथ शुरू किया जाएगा तो देखिए ए बी सी मिलकर एक घंटे में कितना लीटर, नौ लीटर। तो एक घंटे में नौ लीटर इसको चलाया गया, तीन घंटा तो नौ तिया सत्ताईस लीटर भर देगा, तो छत्तीस में से सत्ताईस लीटर भर दिया तो बचा कितना, बचा आप नौ लीटर। अब यह नौ लीटर शेष है। बोला क्या है, तो ए और बी को बंद कर दिया गया, मतलब ए और बी अब बंद हो चुका है, ठीक है। अब क्या किया गया, अब जो है, अब यहाँ पे देखिए क्या बोला है कि ए और बी को बंद कर दिया, तो टैंक को पूरा भरने में यहाँ पे इसमें थोड़ा सुधार करें। देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे लिखना है टैंक का शेष भाग क्या है, शेष भाग भरने में अकेला सी को कितना समय लगेगा, यह क्वेश्चन है आपका। तो टैंक का शेष भाग कितना है, नौ है, इसको भरने में सी को कितना समय, तो सी एक घंटे में पाँच लीटर, तो नौ लीटर भरने में नौ बट्टा पाँच, अब नौ में पाँच से भाग करिए, पाँच एकम पाँच हो जाएगा, चार बचेगा, पाँच अठे चालीस, यानी एक दशमलव आठ घंटा का समय जो है वह आपका लगेगा किसको, सी को, शेष भाग को भरने में। ए और बी को कितने समय के लिए चलाया गया, तीन घंटा, तो तीन घंटा जब तीनों को तीन घंटा, तो तीनों मिलकर एक घंटा में नौ, तो तीन घंटा में नौ तिया सत्ताईस, छत्तीस में से सत्ताईस हटा लीजिए, बचा कितना नौ, शेष यही बचा हुआ है। अब नौ लीटर शेष भरवानी है, यानी कि नौ लीटर किससे, सी से, तो सी एक घंटे में कितना, ए बी सी मिलकर नौ, ए और बी चार, यानी सी एक घंटे में पाँच से भाग करेंगे आंसर आ जाएगा। आगे देखिए, एक टंकी नौ घंटे में भरा जा सकता है, लेकिन एक रिसाव के कारण यह एक घंटा अधिक समय लेता है। यह सवाल जो है ना आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा, बहुत ही ज़्यादा यह सवाल आपका इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर आधारित अभी कई क्वेश्चंस हम लोग करेंगे और अच्छा से इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। यह सवाल क्या है आपका, यह सवाल आपका डिस्टर्बिंग एलिमेंट का है, ठीक है, किसका है, डिस्टर्बिंग एलिमेंट। डिस्टर्बिंग एलिमेंट क्या होता है समझते हैं उसको यहाँ पे अच्छे से। डिस्टर्बिंग एलिमेंट, डिस्टर्बिंग एलिमेंट हम लोग उसको बोलते हैं जो आपको अपने काम करने में अवरोध पैदा करे। जो भी काम आप करना चाह रहे हैं उसमें जो अवरोध पैदा करता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, डिस्टर्बिंग एलिमेंट कहते हैं, ठीक है। डिस्टर्बिंग एलिमेंट किसको बोलेंगे, जो आपका अपना काम करने में रुकावट पैदा करे, विरोध करे। जैसे मान लीजिए कि आपका काम है टंकी में पानी को भरना, तो अगर आप टंकी भरना चाहते हैं और टंकी के पेंदे में रिसाव है जिससे पानी बाहर आ रहा है, तो वह क्या हो गया आपके लिए, वो आपका डिस्टर्बिंग एलिमेंट हो गया, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि टंकी को हम खाली करें, टंकी को खाली करना आप चाहते हैं, कोई भी ओकेशन पे टंकी को साफ करना है, दीपावली के ओकेशन पे, कोई भी ओकेशन पे आप क्या चाह रहे हैं कि टंकी को हम खाली करें, तो आप खाली करने चा, करना चाह रहे हैं और कोई ऊपर से उसमें पानी डाल रहा है, तो इस बार डिस्टर्बिंग एलिमेंट कौन होगा, पानी भरने वाला। तो ध्यान रहे कि डिस्टर्बिंग एलिमेंट पानी भरने वाला भी हो सकता है और खाली करने वाला भी, दोनों डिस्टर्बिंग एलिमेंट हो सकता है। यह पूरी तरह से इस बात पर निर्भर करता है कि आपका मूल काम क्या है। अगर आप टंकी भरना चाहते हैं तो खाली करने वाला डिस्टर्बिंग एलिमेंट हो जाएगा, और अगर टंकी खाली करना चाहते हैं तो जो भरने वाला होगा वह डिस्टर्बिंग एलिमेंट हो जाएगा। यहाँ पे सिर्फ एक बात को आप याद रखिएगा कि जो भी डिस्टर्बिंग एलिमेंट होगा, इसी चीज को यहाँ शॉर्टकट में लिखें डीई, डिस्टर्बिंग एलिमेंट होगा उसको अपना काम, डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है यह। करने में लगा समय, डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम करने में लगा समय, यह जब भी निकालना होगा ना तो एक छोटा सा फॉर्मूला आप लगा लीजिएगा। क्या फॉर्मूला लगाइएगा? ए बी बट्टा A minus B, A B बट्टा ए माइनस बी, इसका उपयोग आपको कर लेना है। डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम करने में लगा समय बराबर क्या हो जाएगा? ए बी बट्टा ए माइनस बी। जहां ए के स्थान पर आपको रखना है मतलब डिस्टर्ब होने से पहले लगा समय, और बी के स्थान पर डिस्टर्ब होने के बाद लगा समय, और ए माइनस बी, इन दोनों इसमें क्या करना है, जो बड़ा वैल्यू होगा उसमें से छोटा को घटा के लिखिएगा, माइनस नहीं करिएगा, ठीक है। जैसे यहां समझते हैं, एक टंकी नौ घंटे में भरा जा सकता है, एक टंकी है जिसको नौ घंटे में भरा जा सकता है, मान लेते हैं कि इसमें कोई पाइप लगा हुआ है, यह जनरली क्या करता है, इस टंकी को नौ घंटे में भर सकता है, ठीक है, नौ घंटे में भर सकता है। लेकिन हुआ क्या है कि एक रिसाव के कारण अब इसके पेंदे में एक रिसाव हो गया है कहीं पे, ठीक है, एक रिसाव है, एक छिद्र है, एक लीक है, जिसके कारण एक घंटा अधिक समय लग रहा है, यानी नौ घंटा लगने के बजाय अब कितना समय लग रहा है, दस घंटा। इस टंकी को भरने में जनरली कितना लगता था, नौ घंटा का समय, लेकिन जब इसके पेंदे में एक छिद्र हो जाता है, रिसाव हो जाता है, तो इसके वजह से एक घंटा अधिक यानी दस घंटा का समय लगता है। सवाल क्या पूछा है, यदि टंकी पूरा भरा हुआ हो, चलिए अब टंकी को पूरा भर दिए, तो यह जो रिसाव है, क्या है यह रिसाव, डिस्टर्बिंग एलिमेंट, क्योंकि नौ घंटे में भरने वाला टंकी दस घंटे में इसी डिस्टर्बिंग एलिमेंट के वजह से क्या हो रहा है, लग रहा है। नौ घंटे में भरने वाला दस घंटे में एक घंटा अधिक समय किसके कारण लग रहा है, डिस्टर्बिंग एलिमेंट के कारण, क्योंकि पानी बाहर भी निकल रहा है। तो इसी को क्या बोलेंगे, डिस्टर्बिंग एलिमेंट। और डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम करने में लगा समय ए बी बट्टा ए माइनस बी, जहां ए के स्थान पर क्या रखेंगे, पहला समय जो है सो, पहला समय क्या है, नौ घंटा समय लगता है, डिस्टर्ब होने के बाद कितना समय, दस घंटा, और बट्टा में इस दोनों का अंतर नौ और दस में कितना का अंतर, एक का। सोल्व करिए, नौ गुने दस बट्टा एक, यानी नब्बे घंटा समय लगेगा किसको, डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम करने में। और डिस्टर्बिंग एलिमेंट कौन है, डिस्टर्बिंग एलिमेंट यही पेंदे का छिद्र है, मतलब इसको अपना काम करने में, इसका काम क्या है, खाली करना, यानी भरी टंकी को अगर इससे खाली करवाएंगे तो नब्बे घंटा समय लग जाएगा। तो यह तरीका होता है डिस्टर्बिंग एलिमेंट पे आधारित क्वेश्चन को सोल्व करने का। टंकी पूरा भरा हुआ हो, रिसाव के वजह से यह कितने समय में खाली हो जाएगा, आंसर हमारा क्या होगा, नब्बे घंटा। अगला सवाल देखिए, यहाँ बोला है कि एक ट्यूब किसी टैंक को पंद्रह घंटे में भर सकता है, लेकिन रिसाव, तली में रिसाव के कारण यानी डिस्टर्ब होने के कारण बीस घंटा समय लगता है। दो अलग अलग पाइप नहीं है कि एक पंद्रह घंटे और एक बीस घंटे में भर रहा है, एक ही पाइप है, एक ही ट्यूब है जिसको पंद्रह घंटा और बीस घंटा समय लग रहा है। पंद्रह घंटा बिना डिस्टर्ब का, और जब रिसाव हो रहा होता है, जब पानी लीक हो जाता है, लीक हो रहा होता है, उस केस में बीस घंटा। क्या पूछा है कि टैंक पूरा भरा हो तो रिसाव, रिसाव को अपना काम करने में लगा समय, यानी डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम करने में लगा समय। क्या फॉर्मूला लगाएंगे, ए बी बट्टा ए माइनस बी, तो ए के जगह पंद्रह, बी के जगह बीस, जो नॉर्मल टाइम है वो पंद्रह घंटा, और रिसाव होने के कारण बीस घंटा तो पंद्रह गुने बीस बट्टा इन दोनों का डिफरेंस। पाँच से काटिए, पाँच दिया पंद्रह, बीस दिया साठ घंटे का समय लगेगा किसको? जो डिस्टर्बिंग एलिमेंट है उसको। डिस्टर्बिंग एलिमेंट कौन है? रिसाव। तो रिसाव को अपना काम करने में, यानी रिसाव का काम क्या है? टैंक को खाली करना। पूरे टैंक को खाली करने में यही समय लगेगा। यहाँ देखिए, एक नल किसी टैंक को एक घंटा तीस मिनट अच्छा एक घंटा तीस मिनट लगता है ना तो एक घंटा तीस मिनट को क्या आप नब्बे मिनट भी लिख सकते हैं? एक घंटा मतलब साठ मिनट और तीस मिनट है तो नब्बे मिनट इसके लिए हम लिख दिए, ठीक है? परंतु टंकी में रिसाव होने के कारण दो घंटा पंद्रह मिनट, दो घंटा पंद्रह मिनट समय लगता है। आप बताइए दो घंटा पंद्रह मिनट को क्या लिख सकते हैं? साठ दूना एक सौ बीस और पंद्रह, एक सौ पैंतीस मिनट लिखा जा सकता है। ये दो घंटा पंद्रह मिनट है ना तो एक घंटा मतलब साठ मिनट तो दो घंटा पंद्रह मिनट मतलब साठ दूना एक सौ बीस और पंद्रह, एक सौ पैंतीस मिनट। सवाल यह हो गया कि एक नल किसी टंकी को भर सकता है नब्बे मिनट में, परंतु टंकी में रिसाव होने के कारण दो घंटा पंद्रह मिनट मतलब रिसाव होने के कारण इतना समय तो नॉर्मल टाइम क्या है? नॉर्मल टाइम तो आपका नब्बे मिनट, नॉर्मल टाइम क्या है? नब्बे मिनट है। रिसाव होने के कारण समय कितना लगता है? 135। बट्टा में क्या लिखेंगे? इन दोनों का डिफरेंस कितना का हो जाएगा? 45 का। सोल्व कर लीजिए, 45 दूना नब्बे, 135 दूना कितना हो जाएगा? 270। यह किस रूप में रहेगा? यह आपका मिनट के रूप में रहेगा, 270 मिनट। 270 मिनट को आपको क्या करना है? घंटा और मिनट के फॉर्म में कन्वर्ट करिए, 60 से भाग करिए, 60 चौके, जब आप इसमें 60 से भाग करिएगा तो 60 चौके यानी चार घंटा, शेष कितना बच गया? 30, यानी चार घंटा 30 मिनट। 60 का भाग जितना बढ़ जाएगा उतना घंटा, तो छः का पहाड़ा देखिए, छः चौके चौबीस, दो सौ चालीस हो जाएगा ना, तो चार घंटा हो गया, बचा कितना? 30, तो चार घंटा 30 मिनट का समय लगेगा टंकी को पूरा पूरा खाली करने में। किसके द्वारा? डिस्टर्बिंग एलिमेंट के द्वारा। डिस्टर्बिंग एलिमेंट के वजह से क्या हो रहा है? नब्बे मिनट में भरने वाला टैंक 135 मिनट में भर रहा है। तो उस डिस्टर्बिंग एलिमेंट को, उस रिसाव को, रिसाव के कारण पूरी टंकी को खाली होने में कितना समय, यानी रिसाव जो है पूरी टंकी को कितने समय में खाली कर सकता है। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, पाइप ए एक हौज को छः घंटे में भर सकता है और पाइप बी से तीस घंटे में, ठीक है। पाइप ए छः घंटे में, पाइप ए को समय क्या लगता है? छः घंटा समय लगता है, और पाइप बी इसको भर सकता है कितने घंटे में? तीस घंटे में। आगे देखिए सवाल क्या बोला है, बोला है दोनों पाइप चालू किए गए थे लेकिन हौज के तली में एक रिसाव था, इसलिए हौज को भरने में तीस मिनट अधिक समय लगा। हौज के तली में एक रिसाव था इसलिए हौज को भरने में तीस मिनट अधिक समय लगा। अब बताइए पहले ए भर सकता है छः घंटे में और बी तीस घंटे में। आप बताइए कि दोनों मिलकर टैंक को कितने समय में भर सकता है? छः और तीस का एलसीएम तीस हो जाएगा, छः पंचे तीस से कम। ए और बी अगर मिल जाए तो टैंक को भरने में क्या समय लगेगा इसको? तीस लीटर भरना है और दोनों मिलकर एक मिनट में, एक घंटे में भर सकता है छः लीटर, तो तीस बट्टा छः यानी कि पाँच घंटा। तो ए और बी भर सकता है कितने घंटे में? पाँच घंटे में।
लेकिन डिस्टर्ब होने के कारण समय कितना लगता है? डिस्टर्ब होने के कारण जो है बोला है, लेकिन हौज के तली में एक रिसाव है, एक टैंक है, देख लीजिए, यह टैंक को जो है दो पाइप ए और बी कितने समय में भर सकता है? दोनों मिला करके पाँच घंटे में, दोनों मिला करके पाँच घंटे में। लेकिन जब इसके पेंदे में एक छिद्र हो जाता है तो इसके वजह से पाँच घंटे के बजाय अब क्या हो रहा है? तीस मिनट अधिक समय लग रहा है, यानी साढ़े पाँच घंटा। साढ़े पाँच घंटा को क्या लिख सकते हैं? ग्यारह बट्टा दो घंटे का समय लग रहा है। तो हमें बताना है इस डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम करने में कितना समय लगेगा। तो देखिए, बिना डिस्टर्ब का समय पाँच घंटा, डिस्टर्ब के बाद समय ग्यारह बट्टा दो घंटा, बट्टा में दोनों का डिफरेंस कितना का हो जाएगा? आधा का ही तो डिफरेंस होगा ना, दोनों में डिफरेंस कितना का होगा? आधे घंटे का ही होगा। सोल्व करिए, दो से दो कट जाएगा, क्योंकि बट्टा के नीचे बट्टा में दो है तो ये ऊपर जाएगा ना, तो दो से दो कट जाएगा। ग्यारह पंचे कितना हो जाएगा? पचपन। तो पचपन घंटे का समय यहाँ पे आपका लग जाएगा रिसाव के द्वारा पूरी टंकी को खाली करने में। देखिए इस बात को थोड़ा ध्यान समझिए। इस बार पहले हम क्या करेंगे, बोला है पाइप ए एक हौज को छह घंटे में और बी भर सकता है तीस घंटे में, तो हम क्या निकालेंगे कि ए और बी मिला करके कितना घंटा में? पाँच घंटा में। इसको तो आप निकाल सकते हैं। जब ए छह घंटे में बी तीस घंटे में, तो दोनों मिला करके कितने घंटा में? पाँच घंटा में। अब आगे देखिए, दोनों पाइप चालू किए गए थे लेकिन हौज के तली में एक रिसाव था, इसलिए हौज को भरने में तीस मिनट अधिक, यानी नॉर्मल टाइम जो है दोनों मिला करके वह पाँच घंटे में भर देता। यह आधा घंटा जो अधिक समय लग रहा है, तीस मिनट अधिक समय जो लग रहा है, पाँच घंटा के बजाय साढ़े पाँच घंटा जो लग रहा है वो किसके कारण? रिसाव के कारण। तो पाँच घंटे में भरने वाला टैंक साढ़े पाँच घंटे में भर रहा है, इसका मतलब है यह किसके कारण? पेंदे में छिद्र के कारण। तो अब डिस्टर्बिंग एलिमेंट वहां पे हो गया, डिस्टर्बिंग एलिमेंट की वजह से ही एक्स्ट्रा समय लग रहा है, तो उसी डिस्टर्बिंग एलिमेंट को अपना काम करने में लगा समय ए बी बट्टा ए माइनस बी यहाँ पे हम लोग कर लेंगे। ठीक है, आप इसको ऐसे भी सोल्व कर सकते हैं अगर दिक्कत है तो। समय पहले पाँच घंटा, डिस्टर्ब होने के बाद समय साढ़े पाँच घंटा, डिफरेंस कितना का हो जाएगा? जीरो पॉइंट फाइव का। सोल्व करिए, यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव, यहाँ भी दशमलव काट लीजिए, पाँच से पाँच कट गया, कितना आंसर हो गया आपका? पचपन घंटा। तो पचपन घंटे का समय आपका यहाँ पे लग जाएगा डिस्टर्बिंग एलिमेंट को पूरा पूरा टंकी को खाली करने में। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। आज के लिए इतना ही रहने दीजिए, एक क्लास और हम लोग करेंगे तब जा कर के यह टॉपिक जो है आपका वो अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में, जहाँ पे हम लोग नल और टंकी के जो बाकी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बचे हुए हैं उसको आपको जो है अच्छे से सिखाएंगे। मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you, जय हिंद।